किसान भाइयों, अगर आवारा पशु आपकी फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं और उन आवारा पशुओं से अगर आप अपनी फसलों को बचाना चाहते हैं तो rajasthan सरकार द्वारा tarbandi yojana चलाई जा रही है, जिसका फायदा लेकर आप tarbandi अपने खेतों में कर सकते हैं। और अगर इस योजना का अगर आप फायदा लेंगे तो आपके जो tarbandi में जो कुल खर्चा आता है लगभग उसका आधा खर्चा सरकार देगी और आधा खर्चा आपके लगेगा। तो मेरे ख्याल से ये जो स्कीम है ये बहुत ही अच्छी स्कीम है। इस योजना का फायदा आपको जरूर लेना चाहिए। आज हम tarbandi yojana के बारे में बात करेंगे कि इसका फायदा कौन ले सकता है और इसके लिए हमें क्या करना होगा, क्या शर्तें हैं, वो चीजें हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे निवेदन करूंगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि इस तरह की नई नई जानकारी आपको मिल सके। किसान भाइयों, सबसे पहले हम tarbandi yojana का ढांचा समझते हैं। इसको सरकार ने तीन भागों में बांटा हुआ है। पहली, व्यक्तिगत स्तर पर आप tarbandi कर सकते हैं, दूसरा समूह में tarbandi कर सकते हैं और तीसरा है सामुदायिक स्तर पर tarbandi आप कर सकते हैं। व्यक्तिगत स्तर की अगर हम बात करें तो इसमें आप अकेले किसान आपका जो खेत है उसके चारों तरफ tarbandi कर सकते हैं। इसकी शर्त यह है कि इसमें कम से कम डेढ़ हेक्टेयर जमीन एक स्थान पर आपके होनी चाहिए और अगर आप टीएसपी एरिया के रहने वाले हैं तो आपके 0.5 हेक्टेयर जमीन एक स्थान पर होनी चाहिए। इसके बाद में अगर subsidy की अगर हम बात करें तो अगर आप लघु सीमांत किसान हैं तो अधिकतम अड़तालीस हजार रुपए या लागत का साठ प्रतिशत, और अगर आप सामान्य किसान हैं तो अधिकतम आपको चालीस हजार रुपए या फिर लागत का पचास प्रतिशत subsidy के रूप में दिया जाता है। अगर हम समूह में tarbandi की बात करें तो इसमें कम से कम दो किसान होने चाहिए और एक स्थान पर डेढ़ हेक्टेयर जमीन होनी चाहिए। अगर इन शर्तों को आप पूरा करते हैं तो आपको subsidy के रूप में एक किसान को, अगर आप लघु सीमांत किसान हैं तो अधिकतम अड़तालीस हजार रुपए या लागत का साठ प्रतिशत, और अगर आप सामान्य किसान हैं तो अधिकतम चालीस हजार रुपए या लागत का पचास प्रतिशत subsidy के रूप में दिया जाता है। जो subsidy की राशि बता रहा हूं वो प्रति कृषक के हिसाब से है। अगर समूह में या सामुदायिक स्तर में कृषक दो या दो से अधिक जितने भी है तो जो अमाउंट बता रहा हूं वो प्रति कृषक के हिसाब से है। यानी अगर मैं चालीस हजार रुपये बता रहा हूं तो वो प्रति कृषक के हिसाब से है। अगर पांच किसान समूह में है तो पांचों किसानों को चालीस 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 हजार रुपए subsidy के रूप में दिए जाएंगे। अगर हम सामुदायिक स्तर पर tarbandi की बात करें तो कम से कम दस किसान होने चाहिए और कम से कम पांच हेक्टेयर जमीन एक स्थान पर होनी चाहिए। अगर ये क्राइटेरिया आप पूरा करते हैं तो प्रति कृषक छप्पन हजार रुपए subsidy के रूप में या फिर लागत का सत्तर प्रतिशत subsidy के रूप में दिया जाता है। इसमें subsidy की राशि बढ़ जाती है। समूह में या व्यक्तिगत जो tarbandi थी उसमें साठ प्रतिशत पचास प्रतिशत मिलती थी और इसमें सत्तर प्रतिशत तक subsidy आपको दी जाती है। तो किसान भाइयों, ये थी tarbandi yojana के बारे में बेसिक सी जानकारी। अब सवाल ये आता है कि अगर हम tarbandi yojana का लाभ लेना चाहते हैं तो इसके लिए आवेदन कहां पर करना होगा और कैसे करना होगा। सिंपल प्रोसेस है, आपको एक जमीन की जमाबंदी नकल लेनी है, नक्शा लेना है और जनाधार लेना है।
इनको लेकर आपको ई मित्र के माध्यम से राज किसान पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन करना है और जो रिसिप्ट मिलती है उसको संभाल कर रखना होता है। जब भी आपका नंबर आएगा तब आपके पास में इंफॉर्मेशन आ जाएगी और आप subsidy ले पाएंगे। किसान भाइयों, ये थी tarbandi yojana के बारे में बेसिक सी जानकारी। मेरे ख्याल से ये जो स्कीम है वो बहुत ही अच्छी स्कीम है, आपको जरूर फायदा लेना चाहिए। और इस योजना के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।